Hello dear student, welcome back to GDC classes और PHARMACIST ZILHA PARISHAD MAHARASHTRA के सीरीज में हम आपके ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी से इंपॉर्टेंट एमसीक्यू को विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बिना लेट किए हुए आज का सेशन को स्टार्ट करते हैं। ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए क्या क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Which of the following glands are present on either side of the vagina orifice. ये आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम से क्वेश्चन लिया गया है कि वेजाइना ऑरिफिस ऑरिफिस के आपके साइड में कौन सा ग्लैंड्स प्रेजेंट होता है, और आपके ऑप्शन है आपका Bartholin's gland, pineal gland, ceruminous gland और मेमोरी ग्लैंड। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर होने वाला है आपका बर्थोलिन ग्लैंड। बर्थोलिन ग्लैंड क्या होता है और इसी का दूसरा नाम देखिए क्या होता है आपका बर्थोलिन ग्लैंड के ही दूसरा नाम होता है वेस्टिबुलर ग्लैंड। और ये जो ग्लैंड्स होता है ये वेजाइना ओपनिंग के बिल्कुल साइड बाय साइड प्रेजेंट होता है और इसका काम होगा ये आपके विस्कस फ्लूइड का सिक्रेशन करता है ताकि वेजाइना किसी तरीके से ड्राइनेस की प्रॉब्लम ना हो, फीमेल्स में उनकी वेजाइना में ड्राइनेस ना हो, इसके लिए जो आपका ये बर्थोलिन्स ग्लैंड है जिसी का दूसरा नाम होता है आपका वेस्टिबुलर ग्लैंड होता है, ये किसका सिक्रेशन करता है, विस्कस फ्लूइड का सिक्रेशन करेगा। देखिए यहाँ पर लिखा है this gland secrete a clear viscous fluid under the sexual excitement. ठीक है, ड्यूरिंग द सेक्सुअल एक्साइटमेंट और वेजाइना में ड्राइनेस की प्रॉब्लम ना आए, इसके लिए आपका Bartholin's glands important role play करता है यहाँ पर फीमेल्स की बात करें तो। चलिए सेकंड क्वेश्चन को अब सॉल्व करते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपका है the first menstrual flow is called it. Females में उनकी लाइफ का जो फर्स्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल्स होते हैं, जो फर्स्ट पीरियड्स होता है, इनको क्या बोला जाता है, इनको बोला जाता है मिनार्क। ठीक है, तो मिनार्क मतलब क्या होता है, किसी भी फीमेल्स के लाइफ का फर्स्ट पीरियड्स को बोलते हैं मिनार्क। और सबसे लास्ट वाला जो होता है उसके बाद फिर आगे मेंस्ट्रुअल साइकिल्स स्टार्ट स्टॉप हो जाता है फीमेल्स का, इनको बोला जाता है मीनोपॉज। तो दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। मीनोपॉज जनरली 45 से लेकर 55 के एज में फीमेल्स में देखने को मिलता है, जब उनका मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टॉप हो जाएगा, फ्लो जो है, और मिनार्क बोला जाता है जो उनका फर्स्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है। ये दोनों क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। ओव्यूलेशन मतलब क्या होता है, जब ओवरी से ओवम का प्रोडक्शन होता है, ओवम आपका रिलीज होता है, उस उस टाइम को क्या बोलते हैं, ओव्यूलेशन फेज। और वहीं पर ही और उस टाइम पे प्रेगनेंसी होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं किसी भी फीमेल्स के लिए, क्योंकि उस टाइम पे क्या होता है, ओव्यूल्स है, ओव्यूल्स मतलब जो आप वो एग है ये प्रिपेयर हो जाता है स्पर्म से फर्टिलाइज होने के लिए। क्लियर। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, देखिए एक डायग्राम के थ्रू आप समझेंगे चीज़ों को। तो मिनार्क होता है जैसे 11-13 साल जब बच, जो फीमेल्स हैं वो मेच्योरिटी स्टेज पे प्यूबर्टी स्टेज में आ जाएंगी तब मेंस्ट्रुअल स्टार्ट होता है। और जो 12 से 15 इयर्स तक जब तक का पर मंथ पीरियड्स चलते रहता है इनको मेंस्ट्रुएशन फेज बोलते हैं। और जब स्टॉप होता है उसको बोलते हैं हम लोग आपका जब स्टॉप हो जाएगा मेंस्ट्रुअल साइकिल तो इसको मीनोपॉज बोलेंगे। पॉज मतलब तो स्टॉप ही होता है वैसे भी। चलिए थर्ड क्वेश्चन को अब सॉल्व करते हैं। थर्ड क्वेश्चन है आपका which pituitary hormones peak during the luteal phase. ये आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल का ही जो आपका थर्ड फेज होता है ल्यूटियल फेज, जहाँ पर प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स का सिक्रेशन होता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स इसका करेक्ट आंसर होने वाला है कि प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स का जैसे सिक्रेशन बढ़ता है, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स कहाँ से रिलीज होता है? प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन कॉर्पस ल्यूटियम से रिलीज होता है, जो कि ल्यूटियल फेज से ये रिलीज होगा। ल्यूटियल फेज 14 से लेकर 28 डे ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल्स को बोलते हैं। क्लियर हुआ? और उस समय में आपका प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल हाई होगा, तो इसका डी इसका करेक्ट होने वाला है। देखिए स्टार्टिंग का जो थ्री टू फाइव डे होता है इसको बोलते हैं मेंस्ट्रुअल फेज, मेंस्ट्रुएशन मतलब ब्लीडिंग फेज बोलते हैं। ब्लीडिंग फेज के बाद जो आपका सिक्स से लेकर फोर्टीन डे होगा इनको हम लोग प्रोलिफरेशन फेज बोलते हैं, जहां पर ओवम का प्रोडक्शन होना स्टार्ट होता है फीमेल्स की बॉडी में। और फिफ्टीन के बाद जो ट्वेंटी एट डे का जो, जो टाइम होगा इनको हम बोलते हैं ल्यूटियल फेज। और ल्यूटियल फेज में ही मेनली क्या होता है, कार्पस ल्यूटियम से प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स का सिक्रेशन इंक्रीज होगा। और यहीं पर ही क्या करता है, इंडोमेट्रियम। इंडोमेट्रियम क्या होता है, जो यूट्रस की जो लाइनिंग होती है, यूट्रस की जो वॉल होती है, इनको बोला जाता है इंडोमेट्रियम। तो इसको थिक करेगा, ठीक, मतलब ताकि बच्चा नाइन मंथ के लिए कंसीव कर पाए यूट्रस बच्चादानी पे, एंड पॉसिबल हो पाए प्रेगनेंसी जो है। तो प्रेगनेंसी फेवरिंग हार्मोन्स होता है प्रोजेस्ट्रॉन, और यही प्रोजेस्ट्रॉन होगा वो यूट्रस की लाइनिंग को मेंटेन करेगा, इंडोमेट्रियम वॉल को नाइन मंथ के लिए बच्चा ताकि सर्वाइव करते रहे यूट्रस पे। चलिए नेक्स्ट फोर्थ नंबर का अब क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है what is the precursor for the steroidal hormones. तो स्टेरॉइडल हार्मोन्स के लिए प्रिकर्सर, प्रिकर्सर मतलब होता है स्टार्टिंग मटेरियल, मतलब स्टेरॉइडल हार्मोन्स की एग्जांपल की मैं बात करूं लाइक एस्ट्रोजन हो गया, प्रोजेस्ट्रॉन्स हो गया, टेस्टोस्टेरोन हो गया, ये सब चीज़ें स्टेरॉइडल हार्मोन्स हैं। तो इनको बनने के लिए स्टार्टिंग पॉइंट क्या होता है, तो इनको बनने के लिए चाहिए कोलेस्ट्रॉल। तो कोलेस्ट्रॉल काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है स्टेरॉइडल हार्मोन्स के प्रोडक्शन में। प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन, मिनरलोकॉर्टिकॉइड, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, ये जो हार्मोन्स होते हैं ये स्टेरॉइडल इन नेचर होते हैं और इनको बनने के लिए स्टार्टिंग मटेरियल प्रिकर्सर क्या होता है, तो डायरेक्ट आपको याद रखना है कोलेस्ट्रॉल चाहिए इनको बनने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को अब सॉल्व करते हैं। Deficiency of the vasopressin cause. Fifth question आपसे पूछा गया है डायबिटीज मेलिटस और डायबिटीज इंसिपिडस में डिफरेंस होता है। जो डायबिटीज मेलिटस होता है it occur due to the deficiency of the insulin, और इंसुलिन जो होता है वो आपके पेंक्रियास के बीटा सेल से रिलीज होता है। बट यहाँ पर आपसे पूछ रहा है वेसोप्रेसिन, इसी का दूसरा नाम होता है एंटी डायरेटिक हार्मोन्स, और एंटी डायरेटिक के हार्मोन्स की डिफिशियंसी की वजह से पॉलीयूरिया की प्रॉब्लम्स होती है, मतलब यूरिन आउटपुट इंक्रीज हो जाएगा उस पेशेंट में, और इस प्रॉब्लम को बोला जाता है डायबिटीज इंसिपिडस। तो दोनों में डिफरेंस है, याद रखना। इसमें पॉलीयूरिया की प्रॉब्लम होती है जिसकी वजह से बॉडी में डिहाइड्रेशन की कंडीशन, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस की प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि बॉडी से एक्सेस अमाउंट में इलेक्ट्रोलाइट और वाटर को लॉस होना स्टार्ट हो जाता है in case of the diabetes insipidus, और this occur due to the deficiency of the vasopressin hormones. तो इन दोनों चीज़ों को आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को अब देखते हैं हम अपना।
सिक्स नंबर का क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Which of the following is not the process of the urine formation. तो यूरिन फॉर्मेशन आपके थ्री स्टेप्स में होते हैं। यूरिन फॉर्मेशन होता है आपके किडनी में, किडनी में मेनली जो नेफ्रॉन्स होता है ये आपके फिल्टरिंग यूनिट होता है। तो सबसे फर्स्ट पेज क्या होता है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। बिल्कुल आ, सबसे पहले जो यूरिन ब्लड से यूरिन क्या होता है आपका फिल्टर होता है नेफ्रॉन के थ्रू। तो फर्स्ट स्टेप क्या होता है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। फिर रीअब्जॉर्प्शन प्रोसेस होता है, जो इन जो आपके यूरिन में लाइक आपके glucose, amino acid, protein, mineral, vitamins जो इंपॉर्टेंट होते हैं आपकी बॉडी के लिए, तो इनको फिर से बॉडी में रीअब्जॉर्ब करा लिया जाता है। तो ये स्टेप भी बिल्कुल करेक्ट है। और थर्ड होता है सिक्रीशन। सिक्रेशन मतलब जो चीज़ें फिल्ट्रेशन के थ्रू यूरिन में पास नहीं हो पाती हैं वो सब चीज़ें सिक्रेशन के थ्रू ही यूरिन में क्या होते हैं आपके एक्सक्रीट आउट हो जाते हैं। तो थ्री स्टेप्स होते हैं मेनली आपका, एक ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, रीएब्जॉर्प्शन और सिक्रेशन। एक्सक्रीशन आपका यूरिन फॉर्मेशन का पार्ट नहीं होता है। एक्सक्रीशन मतलब तो रिमूवल वाला पार्ट हो गया, जितने भी वेस्ट चीज़ें होती हैं बॉडी के इनको यूरिन के थ्रू रिमूव किया जाता है, इस प्रोसेस को बोलते हैं हम लोग आपका सिक्रेशन। ठीक है, इन प्रोसेस को क्या बोला जाता है आपका एक्सक्रीशन। तो ये एलिमिनेशन पार्ट हो गया वेस्ट प्रोडक्ट का। बाकी फिल्ट्रेशन, रीअब्जॉर्प्शन, सिक्रेशन ये तीनों थ्री स्टेप्स होते हैं यूरिन फॉर्मेशन का प्रोसेस जो है। तो इसका डी करेक्ट आंसर होने वाला है आपका। देखिए अफरेंट, अफरेंट आर्ट्रियोल्स और इफरेंट आर्ट्रियोल्स के थ्रू क्या होता है, अफरेंट आर्ट्रियोल्स के थ्रू आपका ब्लड आएगा हमारे नेफ्रॉन में, और इफरेंट आर्ट्रियोल्स के इफरेंट आर्ट्रियोल्स के थ्रू क्या होता है, फिर से ब्लड आपका वापस चला जाएगा बॉडी में। बट आपके ब्लड में जो भी वेस्टेज होंगे इनको यहाँ पर फिल्टर आउट कर लिया जाता है किडनी के थ्रू, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन के थ्रू। इसके बाद जो आपका पीसीटी रीजन होता है, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब, यहाँ पर रीएब्जॉर्प्शन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। जो जो यूरिन में जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं जो हमारे बॉडी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, like glucose, amino acid, protein, vitamin, इन सभी चीज़ों को फिर से यहाँ पर देखिए फिर से रीएब्जॉर्ब करा लिया जाता है। और जो चीज़ें यहाँ से फिल्टर नहीं हो पाती हैं वो डायरेक्ट सिक्रेशन के थ्रू आपके रीनल ट्यूब्यूल्स में आ जाएंगे, नेफ्रॉन्स में आ जाएंगे और इस तरीके से यूरिन के थ्रू वो आपके एलिमिनेट आउट हो जाएंगे। जैसे एक मैं ड्रग की बात करता हूँ पेनिसिलिन, तो पेनिसिलिन कभी भी यहाँ से फिल्टर नहीं हो सकता है, तो इसको एलिमिनेट किस थ्रू होता है आपका सिक्रेशन। ठीक है, सिक्रेशन प्रोसेस के थ्रू आपकी किडनी के किसी पार्ट में इस तरीके से देखिए डायरेक्शन से आपको और भी समझ में आएगा। ये सिक्रेशन जो होगा ये बिल्कुल अपोजिट होता है रीअब्जॉर्प्शन का। रीअब्जॉर्प्शन मतलब आ, उस ब्लड में चला जाएगा कंपोनेंट जो है, और सिक्रेशन मतलब क्या होता है, ब्लड से आपका नेफ्रॉन में इंटर करता है, यहाँ से इंटर करके यहाँ पर से इंटर करेगा किसी ट्यूब्यूल्स वाले पार्ट पे, उस प्रोसेस को बोलते हैं सिक्रेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन को अब हम लोग डिस्कस करते हैं सेवंथ नंबर को। अभी हमने डिस्कस किया था कि वॉल्यूम के कि यूरिन के वॉल्यूम को रेगुलेट कौन करता है, तो यूरिन के वॉल्यूम को रेगुलेट करता है एंटी डाययूरेटिक हार्मोन्स जो है। अभी हमने डिस्कस किया था कि एंटी डाययूरेटिक हार्मोन्स की यदि डिफिशियंसी हो गया तो पॉलीयूरिया की प्रॉब्लम होती है। तो यही क्या करता है, यूरिन का बॉडी में यूरिन का लेवल को रेगुलेट करने का काम करता है, वाटर के लेवल को रेगुलेट करने का काम करता है।
जब बॉडी में डिहाइड्रेशन की कंडीशन होती है, वाटर की कमी होती है, लॉस होती है, तो उस कंडीशन में हमारा जो एंटी डाययूरेटिक हार्मोन्स है ये वाटर और इलेक्ट्रोलाइट को लॉस होने नहीं देता और इस तरीके से वाटर का क्या बना रहता है, मेंटेनेंस लेवल रेगुलेट होता है हमारे बॉडी में, वो यूरिन का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को अब सॉल्व करते हैं। एट नंबर का, which of the following does not act the neurotransmitter. इनमें से कौन न्यूरोट्रांसमीटर नहीं है, आपसे क्वेश्चन पूछा गया। गाबा, गाबा अमीनो ब्यूटारिक एसिड, यह आपका inhibitory type of the neurotransmitter होता है। एसिटाइल कोलिन भी हमारा न्यूरोट्रांसमीटर होता है जो कि पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम से आपका रिलीज होगा। और नॉरएपिनेफ्रिन भी न्यूरोट्रांसमीटर है जो आपके एड्रीनर्जिक न्यूरॉन से रिलीज होते हैं। तो यहाँ पर हो गया कॉर्टिसोन, कॉर्टिसोन एक आपका हार्मोन्स होगा जो एड्रिनल ग्लैंड से रिलीज होता है और ये न्यूरोट्रांसमीटर नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर सी होने वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को अब सॉल्व करते हैं। नाइन नंबर का क्वेश्चन है, which of the following is not a bone of the axial skeletal. ठीक है, एक्सियल स्केलेटल मतलब जो बोन आपकी बिल्कुल, अ, मिड लाइन पे प्रेजेंट है बॉडी की, इनको हम लोग एक्सियल स्केलेटल सिस्टम बोलते हैं। इनमें कौन सा बोन इंक्लूड नहीं है, नॉट बोल रहे हैं, तो आपको करेक्ट इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका हाइड बोन, इसको बोलते हैं हाइड बोन जो आपके टंग को सपोर्ट करने का काम करता है। स्फिनॉइड बोन, यह हमारा स्फिनॉइड बोन है जो क्रेनियल बोन और फेशियल बोन इन दोनों को कनेक्ट करने का काम करता है, तो ये भी आपका एक्सियल स्केलेटल सिस्टम का पार्ट हो गया। एथमाइड बोन यहाँ पर प्रेजेंट होता है, एथमाइड बोन जो आपके एक्सियल स्केलेटल सिस्टम का पार्ट होता है। बाकी पेक्टोरल गडल, ये जो है इनको बोलते हैं पेक्टोरल गडल, जिसमें आपका क्लेविकल्स भी आ जाएगा। पेक्टोरल गडल में हमारी एक स्केपुला वाला पार्ट और ये क्लेविकल्स बोन आ जाएंगे और ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं आपके पेक्टोरल गडल का फॉर्मेशन करते हैं। और पेक्टोरल गडल इसी का दूसरा नाम क्या है, शोल्डर बोन भी बोलते हैं। और ये किसमें इंक्लूड होते हैं, ये हमारा आपका अपेंडिकुलर स्केलेटल सिस्टम का पार्ट होता है, ना कि अपेंडिकुलर मतलब लोअर लिम्ब अपर लिम्ब, यहाँ पर भी आपका अपर लिम्ब हैंड और लोअर लिम्ब के बोन की बात करेंगे वहाँ पर अपेंडिकुलर स्केलेटल सिस्टम होगा। जहाँ पर स्कल, रिब्स, वर्टिब्रल कलम इनकी बोन की बात करेंगे तो वहाँ पर हमारा एक्सियल स्केलेटल सिस्टम होगा। तो ये आपका अपेंडिकुलर स्केलेटल सिस्टम का पार्ट होता है, ना कि एक्सियल का। तो ए इसका करेक्ट आंसर होने वाला। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को अब देखते हैं। ये भी आपका ज्वाइंट से क्वेश्चन पूछा गया टेंथ नंबर वाला। देखिए फ्रीली मूवेबल ज्वाइंट और also known as freely movable joint को दूसरा और क्या नाम है आपसे पूछ रहा है, अदर नेम इसका क्या होता है, इनको साइनोवियल ज्वाइंट बोलते हैं। ठीक है, साइनोवियल ज्वाइंट मतलब जैसे देखिए ये हमारा बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट है, यह हमारा हिंज ज्वाइंट है, यह हमारा आपका ग्लाइडिंग ज्वाइंट है। तो यहाँ पर मैक्सिमम मूवमेंट पॉसिबल है। तो यहाँ पर क्या प्रेजेंट है, यहाँ पर ज्वाइंट में हमारे फ्लूइड प्रेजेंट होता है, साइनोवियल फ्लूइड, जो कि लुब्रिकेशन करने का काम करता है, जो फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है आपके ज्वाइंट को। तभी तो हम 360 डिग्री इसको हम लोग रोटेट करा सकते हैं। तो जहाँ पर भी फ्रीली मूवेबल ज्वाइंट है वहाँ पर साइनोवियल फ्लूइड है, तो उसी के नाम पे है साइनोवियल ज्वाइंट। क्लियर हो गया। फाइब्रस ज्वाइंट कहाँ प्रेजेंट होता है, हमारे स्कल पे। ठीक है, हमारे स्कल वाले जो बोन होते हैं इनमें कौन सा ज्वाइंट प्रेजेंट है, फाइब्रस ज्वाइंट। तो यहाँ पर जो बोन्स हैं ये मूव नहीं कर सकते हैं। फिर उसके बाद बात करते हैं कार्टिलेजिनस ज्वाइंट। तो हमारा जो आपका वर्टिब्रल कॉलम है तो वर्टिब्रल कॉलम्स में थोड़ा बहुत मूवमेंट पॉसिबल है, तो क्योंकि वहाँ पर कार्टिलेज प्रेजेंट है। तो स्लाइटली मूवेबल आपसे ज्वाइंट का एग्जांपल पूछे तो आपका आंसर हो जाएगा कार्टिलेजिनस ज्वाइंट, जो हमारे बैकबोन वर्टिब्रल कॉलम में प्रेजेंट होते हैं। क्लियर। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इलेवंथ नंबर का क्वेश्चन है, how many bones are there in the average person body. ठीक है, बॉडी में बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है कि ह्यूमन बॉडी में एक अडल्ट की मैं बात करूं तो टोटल कितने बोन होते हैं, तो 206 बोन प्रेजेंट होते हैं। लेकिन मैं यदि बच्चों की बात करूं एक चाइल्ड में, तो चाइल्ड में 300 प्लस बोन प्रेजेंट होते हैं। तो आपको अडल्ट का याद रखना है, 206 इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। कई बार PHARMACIST एग्जाम में इस तरीके से सिंपल क्वेश्चन को भी पूछ लिया जाता है। चलिए नेक्स्ट ही आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन ट्वेल्थ नंबर का, stapes is which type of the bone. ठीक है, स्टेपीज क्या होता है, यही स्टेपीज हमारे ईयर, ईयर में आपका प्रेजेंट होता है और ये स्मॉलेस्ट बोन है हमारे पूरे बॉडी का। इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया कि ये कौन सा है, तो देखिए स्मॉलेस्ट बोन। आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है smallest bone of the human body, तो आंसर हो जाएगा स्टेपिस। लॉन्गेस्ट बोन में पूछूँ कि हमारे बॉडी का लॉन्गेस्ट बोन क्यों है, तो थाई बोन, जिसको हम लोग फीमर बोलते हैं। तो जो थाई का जो बोन है ये लॉन्गेस्ट है। और यदि मैं स्मॉलेस्ट की बात करूं तो आपके कानों के अंदर में, ईयर के अंदर में प्रेजेंट होता है स्टेपिस, जो कि स्मॉलेस्ट होता है आपका। फनी बोन किसको बोलते हैं, तो फनी बोन बोला जाता है न्यूरॉन्स को। ठीक है, न्यूरॉन्स को क्या बोलते हैं, नर्व न्यूरॉन्स, जो कि लॉन्गेस्ट होता है, लॉन्गेस्ट सेल होता है हमारे बॉडी का, इनको हम लोग फनी बोन्स बोलते हैं। चलिए क्लियर हो गया इतना पॉइंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। थर्टीन नंबर का क्वेश्चन देखिए, कुफर सेल कहाँ प्रेजेंट होता है। क्वेश्चन पूछ रहा है Kupffer cell are found in, तो कुफर सेल क्या होता है, ये फेगोसाइटिक एक्शन परफॉर्म करते हैं और ये कहाँ प्रेजेंट होंगे, ये हमारे लीवर में प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, लीवर में जो भी बैक्टीरियल वायरस का अटैक होगा या कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स का अटैक होगा तो इसको फेगोसाइट एक्शन के थ्रू इसको डिस्ट्रॉय करने का काम कौन करता है, कुफर सेल जो है। तो ये कहाँ प्रेजेंट होता है, लीवर में प्रेजेंट होता है। तो डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, length of the pharynx. Pharynx का लेंथ कितना होगा पूछ रहा है, तो फेरिंग्स का लेंथ होने वाला है थर्टीन सेंटीमीटर। ठीक है, फेरिंग्स क्या होता है, pharynx it is the common passage for mouth and nose. ठीक है, ये हमारा नोज और माउथ के बीच एक कॉमन पासेज है, जहां से आपका फूड भी इंटर करेगा और वहीं से आपका एयर भी इंटर करेगा। तो ये कॉमन पासेज होता है एयर और फूड के लिए। नोज के थ्रू जा रहा है आपका एयर और माउथ के थ्रू जाएगा आपका फूड, तो एक कॉमन पासेज होता है, इसको बोलते हैं फेरिंग्स, जो कि थर्टीन सेंटीमीटर इसका टोटल होगा। जैसे आप डायग्राम में देख सकते हैं, देखो ये नोज है, तो नोज के पीछे वाला जो पार्ट दिख रहा है, फनल शेप का जो दिख रहा है, फनल शेप जो ट्यूब्स होते हैं इनको हम क्या बोलते हैं, funnel shaped tube is known as the pharynx. और ये आपका देखिए, ये आपका नोज हो गया, तो नोज के पीछे होगा तो नेजल कैविटी का पीछे होगा तो नेजोफेरिंग्स, और ये हमारा माउथ जिसको ओरल कैविटी बोलते हैं, इस माउथ के पीछे प्रेजेंट होता है उसको नेजोफेरिंग्स बोलते हैं, और, और मतलब नेजोफेरिंग्स और ओरोफेरिंग्स, मतलब ओरल कैविटी के पीछे जो प्रेजेंट होता है उसको ओरोफेरिंग्स, और नेजल कैविटी के जो पीछे होता है उसको नेजोफेरिंग्स बोलते हैं। तो ये कॉमन पासेज है आपके फूड और ईयर्स के लिए। क्लियर हो गया। और इसके नीचे आप जाओगे तो यहाँ पर आपको लेरिंग्स मिलेगा, जिसे को वोकल कॉर्ड भी बोलते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन में पूछ देता है लेरिंग्स मतलब वॉइस बॉक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन को अब सॉल्व करते हैं 15 नंबर का, blood enter into the heart because of. ठीक है, ब्लड कैसे इंटर करता है हमारे हार्ट में, तो इसका करेक्ट आंसर होने वाला है जब आपका आर्ट्रियम वाला पार्ट रिलैक्स। आर्ट्रियम किसको बोलते हैं? हार्ट के अपर चेम्बर को आर्ट्रियम बोलते हैं। जब आर्ट्रियम वाला, जब आर्ट्रिया वाला पार्ट, ठीक है, आर्ट्रिया वाला पार्ट जब रिलैक्स होगा तब तो जाके उसमें ब्लड आपका फिल होगा, और जब आर्ट्रिया वाला पार्ट कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो उस समय ब्लड क्या होता है, पंप होता है। ये पॉइंट्स आपको याद, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हो, ये राइट आर्ट्रियम और राइट मतलब राइट साइड है तो राइट आर्ट्रियम, ये आपका लेफ्ट आर्ट्रियम, नीचे वाले चेम्बर को बोलते हैं लेफ्ट वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल। तो जो अपर वाला चेम्बर जब रिलैक्स कंडीशन में होगा तब जाके आपके वेन के through superior vena cava inferior vena cava के थ्रू इसमें ब्लड आपका फिल होगा, और जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तब जाके ब्लड आपके वेंट्रिकल्स में इंटर करेगा। तो आपसे क्वेश्चन भी वही पूछा गया था कि ब्लड कैसे इंटर करता है हमारे हार्ट में, तो ये वेना केवा के थ्रू इंटर करेगा जब हमारा हार्ट का आर्ट्रियम वाला पार्ट रिलैक्स कंडीशन में हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 16 नंबर का, which layer of the heart is the composed of the cardiac muscle. तो कार्डियक मसल मतलब जिससे मिलकर, जिससे जो हमारे हार्ट की कवरिंग होते हैं इनको क्या बोलते हैं, हमारा कार्डियक मसल। तो ये आपका मायोकार्डियम इसका करेक्ट होने वाला है। जो हार्ट का अपर वाला लेयर होगा इनको हम लोग पेरिकार्डियम बोलते हैं, जो बीच वाला लेयर होगा मिडिल लेयर इनको हम मायोकार्डियम बोलते हैं, और सबसे अंदर वाला जो लेयर होता है इनर लेयर इनको हम क्या बोलते हैं, इंडोकार्डियम। तो ये आपका क्वेश्चन पूछ रहा है कि, uh, which layer of the heart is the compound of the cardiac muscle, तो स्पेशली मायोकार्डियम को आपको याद रखना है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट 17 नंबर के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Which of the following factor is also known the anti haemophilic factor. Anti haemophilic factor मतलब फैक्टर 8 को बोलते हैं, और जिसकी डिफिशियंसी की वजह से हीमोफीलिया की प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो फैक्टर 8 काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, और इन्हीं को हीमोफीलिया को रॉयल डिजीज भी बोलते हैं, और जिन पेशेंट में हीमोफीलिया की प्रॉब्लम है तो उनमें फैक्टर 8 की डिफिशियंसी देखने को मिलता है। तो फैक्टर 8 को ही एंटी हीमोफिलिक फैक्टर बोलते हैं। जिसके बॉडी में फैक्टर 8 की कमी है मतलब हीमोफीलिया। हीमोफीलिया का मतलब होता है कंटिन्यूअस ब्लड फ्लो होगा आफ्टर इंजरी, मतलब ब्लड क्लॉट नहीं होगा जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन 18 नंबर का आप क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। प्लेटलेट्स और form form what type of the cell. ठीक है, प्लेटलेट्स फॉर्मेशन का आपका क्वेश्चन पूछ रहा है, और यही प्लेटलेट्स आपका ब्लड का कंपोनेंट है जो रिस्पॉन्सिबल होता है ब्लड का क्लॉटिंग प्रोसेस के लिए। तो ये कौन से सेल से फॉर्म होता है, तो ये आपका मेगाकैरियोसाइट सेल्स ये फॉर्म होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन ऐसी टाइप से आपसे पूछा जाता है कि प्लेटलेट्स, जो प्लेटलेट्स होते हैं ये हमारे कौन से सेल्स से आपके ओरिजिन होंगे, तो इसका आंसर होने वाला है आपका मेगालो, मेगाकैरियोसाइट्स। ठीक है, मेगाकैरियोसाइट से प्लेटलेट्स ओरिजिन होगा जो कि आगे चल के ब्लड क्लॉटिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट करता है आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को अब हम सॉल्व करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्किन से रिलेटेड होता है, स्किन से रिलेटेड है। Which type of the epithelial cells form stratum granulosum. जो हमारा स्किन का जो एपिडर्मिस है, तो एपिडर्मिस की भी फाइव लेयर्स होते हैं, लाइक आपके stratum corneum, stratum lucidum, stratum granulosum, stratum corneum और स्ट्रेटम स्पाइनोसम और स्ट्रेटम बेसल जो है। तो यहाँ पर आपको स्पेशली मेंशन किया गया है कि स्ट्रेटम ग्रेनुलेशन में कौन सा एपिथेलियल सेल प्रेजेंट होता है। तो इसका करेक्ट आंसर होने वाला है columnar type of the epithelial cells are present in the stratum granulosum, जो हमारे स्किन की एपिडर्मिस वाले पार्ट का ही लेयर होता है। तो इसका सी इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। क्लियर। इस टाइप का एक कॉलम के शेप में आपका एपिथेलियल सेल प्रेजेंट होते हैं जो कि स्ट्रेटम ग्रेनुलेशन लेयर का फॉर्मेशन करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे cell division question, cell division से क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए क्या है आपका, the stage in which daughter chromosome move toward the pole of the spindle is. ठीक है, आपका सेल डिवीजन का प्रोसेस से आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि इनमें कौन से स्टेज है जहां पर डॉटर क्रोमोसोम होते हैं मूव अपोजिट, मतलब नॉर्थ और साउथ पोल में क्या होते हैं ये आपके सेपरेट होते हैं। तो ये आपका होता है आपका एनाफेज में। तो एनाफेज में सेपरेशन फेज इनको बोला जाता है, जहां पर देखिए आपका एक नॉर्थ साइड और आपका और साउथ साइड स्पिंडल फाइबर्स क्या करते हैं, आपके स्पिंडल फाइबर्स में आपको सेपरेशन होता है क्रोमोसोम का। ठीक है, स्पिंडल फाइबर्स के थ्रू जो क्रोमोसोम्स होते हैं इनका सेपरेशन होता है अपोजिट पोल में। ठीक है डियर स्टूडेंट, तो यहाँ पर हमने आपके 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया हुआ है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। लास्ट टाइम पे जरूर इन सब क्वेश्चन को रीड करके जाइए, आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा ये जो क्वेश्चन है। और थैंक यू सो मच।